दोस्तों, शैलेश आईटीआई क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आप लोग का पसंदीदा व बेस्ट क्लासेस लेके आ चुका हूँ DRDO Ceptam-10 ITI Technician part 28 trade theory का आ गया सिलेक्शन वाला वीडियो। निमी पैटर्न के बेस्ट एमसीक्यू क्वेश्चन रोज सुबह सात बजे 25 क्वेश्चन 10 मिनट 100% सिलेक्शन, यानी कि केवल व केवल आपको आपके 24 घंटा में से 10 मिनट देना है। 100% एवरी डे बेस्ट निमी के क्वेश्चन मिलते हैं जो कि सिलेक्शन के लिए परफेक्ट होने वाला है दोस्तों। तो आइए मैं लेके चलता हूँ बिना विलंब के आपको आज के बेस्ट 25 क्वेश्चन के तरफ, जो कि पहला क्वेश्चन है 197 नंबर का, इस यंत्र का नाम बताना है, यानी कि जो फिगर में आपको दिख रहा है इसका नाम बताना है दोस्तों। तो आपका मैं बता दूं इसमें नाम इसका हो जाएगा height gauge with slip gauge holder, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके लिए 199 नंबर का, किस प्रकार के बियरिंग धातु में स्वयं से स्नेहक होता है? तो इसमें बता दूं आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिंटर्ड एलॉय, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए आ चुका है दोस्तों 200 नंबर का, सीमित जगहों में किस बियरिंग का उपयोग किया जाता है? तो सीमित जगहों में दोस्तों नीडल बियरिंग का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है 201 नंबर का, कौन से बियरिंग में लोडिंग बियरिंग अक्ष के समकोण होता है? तो इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा जनरल बियरिंग में ऐसा होता है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है 202 नंबर का कि एडजस्टेबल स्लाइड बियरिंग में आपका ऑप्शन ए रखा है कि which type of bearing has provision for bear the adjustment. तो उसके बाद से इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका इसमें फर्स्ट नंबर का, यानी कि एडजस्टेबल स्लाइड बियरिंग। तो इसमें आंसर दोस्तों मैं बता दूं ये आपका ए करेक्ट था। उसके बाद से 203 नंबर का आ चुका है, इस कुंजी के प्रकार को नाम दे। तो इस कुंजी जो यहाँ पे दिखा रखा है इसका आपको नाम बताना है कि इसका नाम क्या है। तो इसमें बता दूं इसका नाम आपका क्या हो जाएगा करेक्ट इसमें आंसर इसमें ऑप्शन नंबर आपका इसमें करेक्ट होगा जो कि आपका सी नंबर है, वुडरफ की, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है 204 नंबर का, बाल बेरिंग का कौन सा हिस्सा बियरिंग असेंबली के साथ घूमता नहीं है? तो इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा आउटर रेस है जो कि नहीं घूमता है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है 205 नंबर का कि एल्युमिनियम मिश्र धातु बियरिंग में बियरिंग और जनरल के बीच अतिरिक्त क्लियरेंस क्यों दी गई है? तो इसमें बता दूं कि क्लियरेंस आपको थर्मल एक्सपेंशन पर काबू पाने के लिए, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से 206 नंबर का क्वेश्चन आ चुका है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट, बियरिंग असेंबली में रोलिंग तत्वों का एक साथ गुच्छन होना कैसे रोका जाता है? तो इसमें गुच्छन होने के लिए दोस्तों बाइकेज लगाया जाता है, यानी कि इससे रोका जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आ चुका है 207 नंबर का, और मैं बता दूं यह फास्ट वे तरीका है क्योंकि DRDO Ceptam-10 का एग्जाम 6 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, 11 जनवरी तक चलेगा। तो मैं यही कोशिश कर रहा हूं दोस्तों कि जो निमी के बेस्ट सारे क्वेश्चन है फोर्थ सेमेस्टर तक आपके प्रिपरेशन के लिए 100% कंपलसरी है, तो एक भी क्लास मिस मत कीजिएगा और हर एक सेमेस्टर का सब क्वेश्चन आप तक उस दिन तक पहुंच जाएगा और केवल 8 मिनट से 10 मिनट आपको देना और आपको बेस्ट क्वेश्चन एवरी डे मॉर्निंग में मिलते हैं। 207 नंबर का है, पाइप के कार्यों में एल्बो और बेंड पर विचलन का कोण कितना होता है? तो 90 से 45 डिग्री, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। उसके बाद से 208 नंबर का क्वेश्चन आ चुका है, स्टफिंग बॉक्स के पास लगे वाल्व से पानी का प्रवाह को कैसे रोका जाता है? तो इसमें बता दूं पैकिंग विथ ऑफसेट के साथ, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से 209 नंबर का क्वेश्चन आ चुका है, पाइपलाइन में एक्सेंट्रिक रिड्यूसर की पोजीशन क्या होती है? तो इसमें होती है हॉरिजॉन्टल पोजीशन, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से 210 नंबर का क्वेश्चन आ चुका है, मजबूती से बंद होने के बाद भी घर के नल से पानी के टपकने को रोकने के लिए उपाय क्या है? तो यह आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें कि रिप्लेस वाशर, यानी कि वाशर खराब होने की वजह से ऐसा होता है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट 211 नंबर का क्वेश्चन आ चुका है जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, पाइपों को कैसे वर्गीकृत किया जाता है? तो पाइपों को दोस्तों मटेरियल के अनुसार बैक वर्गीकृत किया जाता है, जैसे जीआई पाइप आप सुने होंगे, बोला जाता है गैल्वेनाइज्ड आयरन वाला, तो इसी तरह इसको मटेरियल के अनुसार वर्गीकृत किया जाता है। उसके बाद से 212 नंबर का क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इस पाइप फिटिंग का नाम बताइए। तो यह मैं बता दूं आपको कई बार इस फिगर को क्वेश्चन किस बहुत सारे जॉबों में पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें बता दूं यह कौन सा है, तो यह एल्बो 45 डिग्री है, यानी कि 212 का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यह ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है 213 नंबर का, इस पाइप फिटिंग का नाम क्या है? तो ये जो पाइप फिटिंग दे रखा है इसका आपको नाम बताना है, तो इसमें बता दूं आपका करेक्ट हो जाएगा रेड्यूसर टी ज्वाइंट दोस्तों, यानी कि ऑप्शन ए इसका, ऑप्शन सॉरी सी इसका राइट आंसर है, ऑप्शन सी इसका राइट है, रिड्यूसर टी ज्वाइंट है, यानी कि ऑप्शन सी। 214 नंबर का क्वेश्चन है, यह पाइप फिटिंग का नाम क्या है? तो इस पाइप फिटिंग का नाम बता दूं तो आपका हो जाएगा एसिट्रिक रिड्यूसर, यानी कि ऑप्शन सी इसका भी राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन 215 नंबर का है, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपके लिए। अतिरिक्त चूड़िया वाले पाइपलाइन को बंद करने के लिए किस मानक पाइप फिटिंग का उपयोग किया जाता है? तो इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा प्लग का, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है 216 नंबर का दोस्तों, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, ताकि इसी तरह के बेस्ट एमसीक्यू क्वेश्चन आप तक पहुंचते रहें। किस प्रकार के रिंच का उपयोग 50 मिलीमीटर से अधिक व्यास के मीटर पाइप के लिए मजबूत पकड़ के साथ कसने के लिए किया जाता है? तो इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा चेन पाइप रिंच का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से 217 नंबर का क्वेश्चन आ चुका है, पाइप के जोड़ में भाग एक्स का नाम बताइए। तो ये जो आपका एक्स भाग दे रखा है, इसमें आपका बताना है कि क्या नाम है इसका। तो इसमें आपका 217 नंबर में करेक्ट हो जाएगा दोस्तों हेम पैकिंग, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए 219 नंबर का दोस्तों, जो कि यदि स्पिंडल लगातार घूम रहा या जिसके गेट वाल्व बंद नहीं हो रहा है, इसको ठीक करने का उपाय क्या है? तो इसमें बता दूं replace the worn out part, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन 220 नंबर का आ चुका है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। किस प्रकार का पाइप ज्वाइंट 90 पर ब्रांच बनता है, यानी कि ऑप्शन इसका मैं बता दूं करेक्ट हो जाएगा तो टी ब्रांच, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जो कि 221 नंबर का है। और आपको मैं बता दूं बहुत ही जल्दी थर्ड सेमेस्टर खत्म हो जाएगा और फोर्थ सेमेस्टर भी आपके लिए चालू होने वाला है। तो एक पीस सीरीज को मिस मत कीजिएगा, एवरीडे आप 7 से 8 मिनट 10 मिनट देना, आपको 25 क्वेश्चन मिल जाएगा। उसके बाद से लास्ट क्वेश्चन, प्लम्बर टूल का नाम क्या है? तो प्लम्बर टूल का चेन पाइप रिंच, जो कि अक्सर आप देखे होंगे चेन पाइप रिंच को लेके प्लम्बर जाते हैं, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। तो ये था आज का 25 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट 25 क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए बाय।